जैसे मतलब जब श्यू मंदिर से बाप्तिस आए जो पत्ती बेल पत्त्री फूल शिवजी पे चड़े थे वो नीचे शिविलिंग पे से नीचे गिर गए हो एक शिविलिंग रखा है लामा मिट्टी वादा लाई यह जरो अब छत्तिस गड़ में कता चल रही तोड़ा ध्य जान से सुन लोग एक अंतेश्वर शिविलिंग का पूरा बरतान तो आप लोग जो पशुपति वरत कर रहे हो या कोई भी उपास करते हो कई लोग करते हैं हमने करा नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ उसमें हमारी गल्तियों को में चाहिए यह देखे अब जैसे यह शिविलि देखे चड़ाए जिससे छीटे बहार यहां तक छीटे रहे जलाधारी तक चलेगा बहार नागे और एक बात का इसमर्ण रहे हैं यदि यदि तो बेलपत्री फूल पती जल चड़ाने के बाद यह सब अगर नीचे गिर जाए जलाधारी पर गिर गया यह नीचे उतर गया तुम्हारा पूरा जल चड़ जा, तुम्हारे पास में चंदन नहीं है, अभीर नहीं है, गुलाल नहीं है, कुछ भी नहीं हो, तो भी अपने हाथ की तीन उंगलियों से रेखा, तीन खीच कर, और फिर जो माला आदिक आदिक भगवान की रखी थी, उसी से भगवान का करकर फिर बापिस आईए, भगवान को पूर अशंगार करकर आईए, कई लोग जल चड़ाने के बाद में भगवान का जो फूल पत्ती नीचे रखी रहती है, आपके पास में कुछ नहीं, एक लोटा जल चड़ा, जल चड़ाया, जो फूल पत्ती नीचे रखी हुई है, उसी को उठाकर, उसको रखकर, उसी फूल से भगवान का खूफ सुनगार, भगवान का करकर फीर आईए, क्यों शिव का जब हम शंगार करकर आते हैं, माता पार्वती जी ने देव अधिदेव महादेव का शंगार किया है, आप लोगों कि स्मरण में होगा, राम जी ने म माता जानकी का शंगार किया है, राम चरित सुनिये का था, रामएंड य्था आप लोगोंने, रामएंड सुनी होगी तो इसमें माता बेटी है शिला के ऊपर, और भगवान राम उनकाशगार कर रहे हैं, एम एख फूंच मार कर जाता है, आप लोगों Coffee को श्रिमन किया, त एक देवदी देव महादेव की कथा एसी है जिसमें पार्वती जी शिव जी का सुन्दार करती है कि शिव का सुन्दार किसलिए क्यों कहा जल चड़ाने के बाद वहीं पर पड़ी हुई पत्ती से फूल से जो चड़े हुए फूल हैं चड़ी हुई पत्ती है चड़ा हुआ निरमाल है जो भी शिव जी का है उसी को धोकर वापिस भगवान कर शंगार करकर आना चाहिए किस लिए कि हे भोले ना जब मैं इस संसार सागर से जाओं अखंड सुहाग लेकर पूरी शंगार करकर इस धाम से जाओं एसी कृपा जो पड़ा हो जो पड़ा हो जो चंदन नहीं है हाथ से चंदन का स्मर्ण देता से नहीं हमारे पास लगाने को रोली मॉली चंदन जो भी आपके पास में अभी हुलाल नहीं है अपने मन का घुलाल लगाई अपने मन का आज मंग दिल से रिजाने का सिपर महापुरान का मौन मंत्र हजार और हजार महम्रक्तियूंजे और कोश्यु महा पुरान में बेधियासि ने वर्णन कर दिया श्री शिवाय नमस्तु भ्यम् सब भूलो खरक्थ हम सब और श्री शिवाय नमस्तु भ्यम् कोई भी मंतर का जूब करो कभी भी करो जल्दी जल्दी ना करें बहुत प्रेम से जल्दी खाओगे गाल कट जाएगा धिवान कट जाएगी जल्दी जपोगे भजन कट जाएगा जाप कट जाएगा उसका कोई पुन्द नहीं मिलेगा कि जैसे भगवान को इसमान कराते समय बीठियां उतार जी जाती है कि भगवान को घर्षण ना हो जाएगा अब आप लोग उतारते हैं कि न उतारते हैं भगवान जाना है ठीक है नहीं तो कई कई तो वो राम नौमी जन्मा इस्तिमी को मैंने देखा है ऐसा थाली में भगवान को रख लेते हैं और जो घिसने पिड़ते हैं भगवान को फिर तो वो चाहिदार भसने का बरस क्यों ना हो और भगवान भला करे या तो निबू से घिस देते हैं और आ गया पाउड़ा हाँ वो पितामगरी से घिस देते हैं एसा घिसा तो क्या कि आज जनमस्ट में है ना इत्त जोड़दार घिसुंगी चमक जाएगा एसा घिसा घिसा भगवान को भी लगा आज मेरा हेपी बड़दाने टू यू और इत्त घिस दिया मुझको अवान दे तेरा जनम दिन मेरे जनम दिन पे तूने घेसा और मालूम पड़े साधी की सालगीर आई या जनम दिन आया पती के साथ गाड़ी पे जा रही थी मंदिर दर्सन करने और जो इस्पिट ब्रेकर पे से मैं तो आज मेरा जनम दिन और भगवान के जलसन करने जा रही थी और घसा आगई और क्या के मैं तो अच्छा काम करने जा रही थी और घसा आगई और वो भी मेरे जनम दिन वाले दिन भगवान के मेरे जनम दिन वाले दिन तूने घसा और मेने घसा तम मलूम पड़े भग जवान को भगवान मानी है, फीतल की मूर्थी नहीं, पशान की भूरत नहीं, एक किता सुन्दा चरित्र कल्यान में लिखा गया था, बहुत सुन्दा चरित्र, एक बाबा को संत्र को जाना था, कुम्द के मेले में, उसके पास मैं छोटे से लड्डू को पाल, लड्डू को आगे बेठा ना मन कल्लू, इसका नाम कल्लू है आगे बेठा दिख रहा होगा आपको, कल्लू है, अपने गर में भगमान जो थे न, उनका नाम जरूर होना चाहिए, जैसे अपने बच्चा पेदा होता है, उसका नाम जरूर ही न, आज कर हास्पिटिल से जभी बेचते है नाम रखोगे तभी, क्योंकि जर्म प्रमान पत्र बनता है, तो बगमान भी अतने गर में रहे तुमका नाम जरूर होना चाहिए, न, आखरी में किस नाम से बुलाओगे तुम बगमान को, कभी बोलोगे, राम जी तुह आजा, संकर जी तुह जा, कनईया, कनईया जी तु तो में मेरे से बाबा को मना कर दिया बोडिया मना कर da इद तो मेरे टाइम इस तो ने तो से लिए जागाए तो उसे लुझ मेरे दुक तो ये तो इसलिए मेरे दीदा रहा है जा भी crédit जो ct,